Hello friends, welcome to online study point. दोस्तों, सबसे पहले तो मैं माफ़ी चाहता हूँ, आज का वीडियो काफ़ी लेट हो चुका है। कल से आपको राइट टाइम पे वीडियोस मिलती रहेंगी। आज कुछ प्रॉब्लम्स की वजह से काफ़ी देर हो गई। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज है 9 अक्टूबर, देखेंगे सारे करेन्ट अफेयर्स। उसके अलावा दोस्तों मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूं, तो आप Unacademy का लर्निंग प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए, उसमें Online Study Point सर्च करके फॉलो कर सकते हैं। और मैं अपने Unacademy प्रोफाइल की लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया हूँ, तो उस लिंक पर डायरेक्ट क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं। और वहाँ पर मैं करेन्ट अफेयर्स की वीडियोज़ बनाऊँ, आप बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर किया करें। पहला क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है, लास्ट तक वीडियो देखें। अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार 2018 किसे दिया गया, यानी इकोनॉमिक्स का नोबेल प्राइज 2018 किसे दिया गया है? विलियम डी नॉर्डहास और पॉल एम रोमर, यानी इन दोनों को, ठीक है। विलियम डी नॉर्डहास और पॉल एम रोमर, इन दोनों को दिया गया है। देखिए दोस्तों, आपको बता दें कि नोबेल पुरस्कार समिति द्वारा अमेरिकी अर्थशास्त्री विलियम डी नॉर्डहास और पॉल एम रोमर को संयुक्त रूप से वर्ष 2018 का अर्थशास्त्र का यानी इकोनॉमिक्स का नोबेल प्राइज देने की घोषणा की गई है। आपको बता दें कि Royal Swedish Academy of Economics ने जलवायु परिवर्तन और आर्थिक विकास पर खोज के लिए इन्हें यह पुरस्कार देने का फैसला किया। आपको ये भी याद रखना है कि दोनों अमेरिकी हैं, ठीक है। और इसके अलावा आपको बता दें दोनों अर्थशास्त्री विलियम डी नॉर्डहास और Paul M Romer micro economics यानी सूक्ष्म अर्थशास्त्र से संबंध रखते हैं और उन्होंने प्रकृति और मार्केट इकोनॉमी के बीच के संबंध को विस्तार देने वाले मॉडल बनाए हैं। साथ ही जलवायु परिवर्तन से होने वाले नुकसान को रोकने के तरीकों पर भी खोज की है, ठीक है। दोनों अर्थशास्त्री अमेरिकी अमेरिका के नागरिक तो विश्व प्रसिद्ध अर्थशास्त्री हैं। इन्हें ग्लोबल वार्मिंग और आर्थिक विकास के बीच संबंध पर शोध के लिए सम्मान मिलेगा और इन दोनों को ही पुरस्कार राशि के रूप में 90 लाख स्वीडिश क्रोनर यानी लगभग सेवन पॉइंट थ्री फाइव करोड़ रुपए दिया जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों आपको बता दें कि इससे पहले जो तो डेनिस मुकवेगे और नादिया मुराद को नोबेल प्री पीस प्राइज़ यानी शांति का पुरस्कार, नोबेल प्राइज़ शांति का पुरस्कार मिल चुका है। इसको इसको डेनिस मुकवेगे और नादिया मुराद को मैं रिवीजन कर देता हूँ तो आपको कुछ चीज़ें याद रहें। और फिजिक्स के लिए किसको मिला है? आर्थर आस्किन और गेरार्ड मोई को, दोनों ये स्कॉटलैंड के नाम की घोषणा की गई थी इससे पहले। और मेडिसिन के लिए जेम्स पी एलिसन और तासुको होंजो को संयुक्त रूप से दिया गया था। और केमिस्ट्री का आपको बता दें केमिस्ट्री का नोबेल तीन लोगों को दिया जाएगा, जिसमें Frances H Arnold, George P Smith और सर ग्रेगरी पी विंटर के नाम शामिल हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट नोबेल प्राइज़ पुरस्कार 2018 हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा हर एग्जाम में। थोड़ा सा नोबेल पुरस्कार के बारे में बता देता हूँ। नोबेल पुरस्कार अल, अल्फ्रेड बर्नार्ड नोबेल की स्मृति में प्रत्येक वर्ष 10 दिसंबर को नोबेल फाउंडेशन द्वारा वितरित किए जाते हैं और अनाउंसमेंट इनका अक्टूबर में हो जाता है। और जो अल्फ्रेड बर्नार्ड नोबेल है दोस्तों, इसका जन्म स्थान है स्टॉकहोम, स्वीडन। और ये जो अर्थशास्त्र का नोबेल है, आपको याद रखना है कि इसकी शुरुआत हुई थी 1969 के बाद, ठीक है। अर्थशास्त्र विषय में शामिल होने से पहले पांच विषयों में दिए जाते थे, लेकिन अर्थशास्त्र का जब स्टार्ट हुआ 1969 से तो छः क्षेत्रों में नोबेल पुरस्कार दिए जाते थे। और ऐसे शुरुआत हो गई थी नोबेल पुरस्कारों की 1901 से। फिजिक्स, केमिस्ट्री, मेडिसिन, लिटरेचर और शांति, पाँच विषयों में। और इसके अलावा 1969 से अर्थशास्त्र का इकोनॉमिक्स नोबेल भी शुरू हुआ, तो छः क्षेत्रों में दिया जाता है। ठीक है, तो ये आपको याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। और भारत की तरफ से मैं आपको बता चुका हूँ 2014 में कैलाश सत्यार्थी को मिला था शांति का नोबेल पुरस्कार। बचपन बचाओ आंदोलन उन्होंने उन्नीस सौ अस्सी में शुरू किया था। और भारत में पहली बार जो मिला था नोबेल पुरस्कार रविन्द्रनाथ टैगोर जी को उन्नीस सौ तेरह मिला था साहित्य के लिए, उनकी पुस्तक गीतांजलि के लिए मिला। ठीक है, प्रथम भारतीय हैं साहित्य को नोबेल प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय रविन्द्रनाथ टैगोर। तो ये फैक्ट आपको याद रखना, अक्सर एग्जाम में जरूर पूछा जाते हैं। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। किस राज्य सरकार ने निर्माण कुसुमा योजना शुरू की है? निर्माण कुसुमा योजना की शुरुआत की है ओडिशा गवर्नमेंट ने, यानी ऑप्शन सी इसका करेक्ट हो जाएगा, ओडिशा। आपको बता दें कि ओडिशा के जो मुख्यमंत्री हैं सीएम नवीन पटनायक ने राज्य में श्रमिकों के बच्चों की तकनीकी शिक्षा के निर्माण को वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए निर्माण कुसुमा कार्यक्रम शुरू किया है। आपको बता दें कि निर्माण श्रमिकों के बच्चों को औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान यानी आईटीआई और पॉलिटेक्निक में अपनी शिक्षा के लिए वित्तीय सहायता मिलेगी। ठीक है, और आपको बता दें कि एक आईटीआई छात्र प्रतिवर्ष तेईस हज़ार छः सौ रुपये और एक डिप्लोमा और छब्बीस हज़ार तीन सौ रुपये वित्तीय सहायता प्राप्त करेगा। और कार्यक्रम से कुल अठारह सौ अठहत्तर छात्रों को लाभ मिलेगा। और उड़ीसा के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर, गवर्नर है गणेशी लाल, सीएम आपको बता चुका नवीन पटनायक जी। ओडिशा का प्राचीन नाम था कलिंग और यहाँ पे सूर्य मंदिर जो स्थित है कोणार्क में, लिंगराज मंदिर स्थित है भुवनेश्वर में। दोनों क्वेश्चन पूछा जाता है। इसके अलावा हीराकुंड बांध परियोजना ये कहाँ स्थित है? महानदी ओडिशा में स्थित है। भारत का सबसे लंबा बांध है। क्वेश्चन बनता है भारत का सबसे लंबा बांध कौन सा है? हीराकुंड बांध है, ये महानदी ओडिशा में स्थित है। ठीक है, इसके अलावा सिमलीपाल अभ्यारण्य यानी सेंचुरी जो है ये स्थित है ओडिशा में। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है एग्जाम में, खारे पानी की सबसे बड़ी तटीय झील जो है कहाँ स्थित है? तो ये चिल्का झील है, ओडिशा में स्थित है। ये ऐसी सेम टू सेम क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। ठीक है, तो करंट अफेयर्स के साथ साथ मैं आपका जीके वाला पार्ट भी काफ़ी कवर कर देता हूँ जो आपके एग्जाम में बहुत हेल्पफुल रहता है, तो आप वीडियो डेली जरूर देखा करें। चलिए, तो किस राज्य सरकार ने निर्माण कुसुम योजना शुरू की है? ओडिशा गवर्नमेंट ने शुरू की है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर कर दिया कर दोस्तों, आप लोग लाइक भी नहीं करते, कंजूसी करते हैं, सपोर्ट कर दिया करो, प्यार और आपका सहयोग दिखना चाहिए। क्वेश्चन नंबर थर्ड, निम्नलिखित में से किसने हाल ही में अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट के एक सौ चौदहवें न्यायाधीश के रूप में शपथ ग्रहण की है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए ब्रेट कवाना। ठीक है, आपको बता दें कि ब्रेट कवाना ने अमेरिका के सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश के रूप में शपथ ली है। और अब अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट के प्रथम न्यायाधीश जॉन रॉबर्ट जॉन रॉबर्ट्स ने शीर्ष अदालत के एक सौ चौदहवें न्यायाधीश के रूप में शपथ दिलाई है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्थ है और अमेरिका की राजधानी है वाशिंगटन डीसी। डीसी का फुल फॉर्म है डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया। अमेरिका के राष्ट्रपति आप सबको पता है डोनाल्ड ट्रंप। किस राज्य के जेल प्रशासन ने देश में पहली बार कैदियों को अपने परिवारों और रिश्तेदारों को वीडियो कॉल करने की सुविधा प्रदान की है?
तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी महाराष्ट्र ने। ठीक है, आपको बता दें महाराष्ट्र में महिला कैदी और खुली जेल के कैदियों को जेल डिपार्टमेंट ने ये फैसिलिटी दी है कि जिसके तहत पहली बार देश में जेल से स्मार्ट वीडियो कॉलिंग की सुविधा शुरू की जाएगी। ठीक है, और महाराष्ट्र की बात करें दोस्तों तो महाराष्ट्र की जो राजधानी आप सबको पता है वो है मुंबई, और वर्तमान में जो यहाँ के सीएम है वो हैं देवेंद्र फडणवीस, और गवर्नर कौन है? गणेश, सॉरी सी विद्यासागर राव वर्तमान में महाराष्ट्र के गवर्नर हैं। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी महाराष्ट्र ने। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, केंद्रीय गृह मंत्रालय ने होम मिनिस्टर ने होम मिनिस्ट्री ने रैपिड एक्शन फोर्स की कितनी नई बटालियनों को मंजूरी प्रदान की है? तो राइट आंसर है इसका ऑप्शन बी पाँच। ठीक है, फाइव। आपको बता दें केंद्रीय गृह मंत्रालय ने रैपिड एक्शन फोर्स की पाँच नई बटालियनों को मंजूरी दे दी है, और इन पाँच नई बटालियनों को आपको बता दें कि वाराणसी यूपी, हाजीपुर बिहार, जयपुर राजस्थान, मैंगलोर कर्नाटक तथा नूह हरियाणा में तैनात किया जाएगा। अब ये रैपिड एक्शन फोर्स है क्या? आपको बता दें कि रैपिड एक्शन फोर्स ये सीआरपीएफ दंगा और भीड़ नियंत्रण स्थितियों में निपटने के लिए सीआरपीएफ की एक विशेष शाखा है। ठीक है, आरएएफ, इसकी स्थापना हुई थी ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे में। ठीक है, आरएएफ की स्थापना हुई थी ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे में इसकी स्थापना हुई थी, और ये गृह मंत्रालय के अंतर्गत है, और इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में, न्यू दिल्ली में। ठीक है, वर्तमान में होम मिनिस्टर कौन है? राजनाथ सिंह है। ठीक है, तो केंद्रीय गृह मंत्रालय ने रैपिड एक्शन फोर्स की कितनी नई बटालियनों को मंजूरी प्रदान की है? पाँच, फाइव। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है दोस्तों, भारत में किस स्थान पर एशिया के पहले डॉल्फिन रिसर्च सेंटर की स्थापना किए जाने की घोषणा की गई है? तो राइट आंसर है ऑप्शन बी पटना। बिहार के जो उप मुख्यमंत्री हैं दोस्तों सुशील कुमार मोदी ने हाल ही में घोषणा की कि पटना में डॉल्फिन रिसर्च सेंटर की स्थापना की जाएगी और यह एशिया का पहला डॉल्फिन रिसर्च सेंटर होगा। ठीक है, तो पटना में होगा भारत के और एशिया के पहले डॉल्फिन रिसर्च सेंटर की स्थापना पटना में की जाएगी। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, हाल ही में किस क्षेत्र में उगाए जाने वाले अल्फांसो आम को जीआई टैग प्रदान किया गया है? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए कोंकण। आपको बता दें कि महाराष्ट्र के कोंकण क्षेत्र में स्थित रत्नागिरी, सिंधुदुर्ग, पालघर, ठाणे और रायगढ़ जिलों में पैदा होने वाला अल्फांसो आम को हाल ही में भौगोलिक चिन्ह यानी जीआई के तौर पर पंजीकृत किया गया है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवेंथ है, हाल ही में किस अंतर्राष्ट्रीय संस्था द्वारा future of work in India report जारी की गई है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी विश्व आर्थिक मंच। ठीक है, आपको बता दें कि विश्व आर्थिक मंच द्वारा हाल ही में future of work India report जारी की गई। इसे विश्व आर्थिक मंच की ओर से ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन तैयार किया है। ठीक है, ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन इसका तैयार किया है।
और यहाँ पे बता दें वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम यानी विश्व आर्थिक मंच स्थापना हुई थी जनवरी 1971 में, 1971 में इसकी स्थापना हुई थी, इसका फॉर्मेशन हुआ था। और इसका जो हेडक्वार्टर है विश्व आर्थिक मंच का दोस्तों, ये है जेनेवा स्विट्जरलैंड में, ठीक है। ये आपको याद रखना, हेडक्वार्टर पूछ लेता है। तो हाल ही में किस अंतर्राष्ट्रीय संस्था द्वारा future of work in India report जारी की गई है? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम यानी विश्व आर्थिक मंच। क्वेश्चन नंबर एट्थ है, भारत और किस देश के बीच द्विपक्षीय समुद्री युद्धाभ्यास जे I M E X सात अक्टूबर दो हज़ार अठारह को आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम में शुरू हुआ है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी जापान में, ठीक है, जापान के बीच, सॉरी ऑप्शन है जापान के बीच। आपको बता दें कि भारत और जापान के बीच द्विपक्षीय समुद्री युद्धाभ्यास सात अक्टूबर दो हज़ार अठारह को आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम में शुरू हुआ है। यह युद्धाभ्यास पंद्रह अक्टूबर दो हज़ार अठारह तक चलेगा, ठीक है। तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन है जापान। क्वेश्चन नंबर नाइन है, अमेरिका के साथ व्यापार युद्ध के बीच चीन के central bank peoples of China ने पंद्रह इस साल पंद्रह अक्टूबर से सीआरआर भारत में कितने प्रतिशत कटौती की घोषणा की है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी एक परसेंट, ठीक है, एक प्रतिशत। आपको बता दें कि अमेरिका के साथ व्यापार युद्ध के बीच चीन के central bank peoples of China ने इस साल पंद्रह अक्टूबर से सीआरआर भारत में जो तो एक परसेंट कटौती की घोषणा की है। क्वेश्चन नंबर टेंथ है, विश्व बैंक की रिपोर्ट के अनुसार भारत की आर्थिक वृद्धि में मजबूती आ रही है और चालू वित्त वर्ष में इसके 7.3 परसेंट बढ़ने तक प्रतिशत तक बढ़ने और अगले दो वित्त वर्षों में इसके कितने प्रतिशत तक पहुंचने का अनुमान है? करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन सी 7.5 परसेंट। आपको बता दें कि वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट के अनुसार भारत की आर्थिक वृद्धि में मजबूती आ रही है और चालू वित्त वर्ष में इसके 7.3 परसेंट तक बढ़ने और अगले दो वित्त वर्षों में 7.5 परसेंट बढ़ने तक जो है अनुमान है। और दोस्तों यहाँ पे वर्ल्ड बैंक की बात हो रही तो वर्ल्ड बैंक, विश्व बैंक के बारे में आपको थोड़ा सा बता देते हैं, अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। तो विश्व बैंक दोस्तों ये इसकी स्थापना हुई थी 1945 में, इसका मुख्यालय वाशिंगटन डीसी अमेरिका में, और इसके जो वर्तमान में सदस्य राष्ट्रों के पुनर्निर्माण और विकास कार्यों के लिए ऋण देकर पूंजी की व्यवस्था करने इसका कार्य है। वर्तमान में जिसके प्रेसिडेंट हैं विश्व बैंक के वो हैं जिम योंग किम, ठीक है, जिम योंग किम वर्तमान में, जिम योंग किम इसके वर्तमान में प्रेसिडेंट हैं, ठीक है। ये आपको स्थापना याद रखनी है 1945 में, मुख्यालय याद रखना है वर्ल्ड बैंक का, विश्व बैंक का, वाशिंगटन अमेरिका में है। क्वेश्चन नंबर इलेवन, विश्व चैंपियन भारत ने किस देश को 144 रनों से हराकर रिकॉर्ड छठी बार अंडर 19 एशिया कप जीत लिया है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए श्रीलंका, ठीक है, ऑप्शन है श्रीलंका। आपको बता दें कि विश्व चैंपियन भारत ने श्रीलंका को 144 रनों से हराकर रिकॉर्ड छठी बार अंडर 19 एशिया कप जीत लिया है और फरवरी 2018 में विश्व कप जीतने वाली भारतीय टीम ने एशिया कप के फाइनल में श्रीलंका को चौथी बार हराया है।
ठीक है, अगर बात करें श्रीलंका की दोस्तों, श्रीलंका की राजधानी है श्री जयवर्धनेपुरा कोट्टे, एडमिनिस्ट्रेटिव राजधानी है और कॉमर्शियल राजधानी है कोलंबो। ठीक है, श्रीलंका की दो राजधानी है, कॉमर्शियल राजधानी है कोलंबो और प्रशासनिक राजधानी श्री जयवर्धनेपुरा कोट्टे। पीएम है रानिल विक्रमसिंघे, प्रेसिडेंट है मैत्रीपाल सिरिसेना। प्राचीन नाम श्रीलंका का सीलोन और करेंसी है श्रीलंकाई रुपया। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ है, नासा ने तकनीकी कारणों से किस ग्रह पर स्थित क्यूरियोसिटी रोवर का एक कंप्यूटर अस्थायी रूप से बंद कर दिया है ताकि 15 सितंबर से निष्क्रिय पड़े इस कंप्यूटर से दोबारा साइंस और इंजीनियरिंग डेटा एकत्रित हो सके? करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन डी मंगल ग्रह। ठीक है, आपको बता दें कि नासा ने तकनीकी कारणों से मंगल ग्रह पर स्थित क्यूरियोसिटी रोवर का एक कंप्यूटर अस्थायी रूप से बंद कर दिया है ताकि 15 सितंबर से निष्क्रिय पड़े कंप्यूटर से दोबारा साइंस और इंजीनियरिंग डेटा एकत्रित हो सके। और दोस्तों यहाँ पे अगर बात करें नासा की तो National Aeronautics and Space Administration, ठीक है, NASA N A S A, NASA का फुल फॉर्म क्या है? National Aeronautics and Space Administration. की स्थापना, इसके जो फाउंडर थे वो थे स्थाप, स्थापना जो किए थे डेविड आइजनहावर। हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन डीसी यूएसए में। एडमिनिस्ट्रेटर हैं जिम ब्रिंडेस्टाइन। वर्तमान जो प्रशासक है नासा के जिम ब्रिंडेस्टाइन वर्तमान में नासा के एडमिनिस्ट्रेटर हैं। प्रधानमंत्री मोदी जी ने सात सात अक्टूबर दो हज़ार अठारह को किस राज्य में निवेशक सम्मेलन का उद्घाटन किया है? करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन सी उत्तराखंड। ठीक है, आपको बता दें कि प्रधानमंत्री मोदी जी ने सात अक्टूबर दो हज़ार अठारह को उत्तराखंड निवेशक सम्मेलन का उद्घाटन किया है। इस सम्मेलन का आयोजन उत्तराखंड की राजधानी देहरादून में किया जा रहा है और ये उत्तराखंड का पहला निवेशक सम्मेलन है। ठीक है, चलिए अब देख लेते हैं लास्ट वीडियो का आंसर। मैंने क्वेश्चन पूछा था किस देश में युवा ओलंपिक खेल दो हज़ार अठारह की शुरुआत हुई है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, इसका करेक्ट आंसर था ऑप्शन सी अर्जेंटीना। सभी स्टूडेंट ने दिया था और डिटेल में लिखा था। अब देख लेते हैं आज का सवाल, आज का क्वेश्चन, जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है। अक्टूबर दो हज़ार अठारह में किसे उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया? ऑप्शन दे रखे हैं, प्लीज़ आपको राइट आंसर लिखना है और साथ ही साथ डिटेल में लिखना है, जैसे मैं आपको डिटेल में सारी जानकारी देता हूँ। ठीक है, जितना ज़्यादा डिटेल लिखेंगे उतना बेहतर होगा। ठीक है, तो चलिए उसके अलावा दोस्तों आप हम Instagram पे और फेसबुक पेज पे जरूर फॉलो कर लें, वहाँ पे भी मैं आपको डेली अपडेट देता हूँ। Online Study Point से नाम से आईडी है, सर्च करके अपने एप्लीकेशन से फॉलो कर सकते हैं। और पीडीएफ के लिए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लें। उसके अलावा यदि आप रेलवे ग्रुप डी का आपका एग्जाम है तो एल बुक पब्लिशर द्वारा एक पीडीएफ नोट्स तैयार किया गया है, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप परचेज कर सकते हैं। मात्र तीस रुपये का नोट्स है वो ग्रुप डी एग्जाम के लिए। ठीक है, तो आपको ऑल द बेस्ट, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।